आज मेरा डेस्टिनेशन है बेलूरमाट पहले बहुत बार मैंने बेलूरमाट गया लेकिन आज का जो मेरा रूट है ओ थो ठोला डिफ्रेंट है इस रूट से बेलूरमाट जाने में आप एक साथ बहुत सारा चीजों का मज़ा ले सकते है इस वीडियो में मैं ये सारा चीज डिटेल्स में बताऊंगा और अगर वीडियो का अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा पहले मैं पहुचा सितिर्मोर फिर सितिर्मोर से खूटी घट का ऑटो पकड़ा सितिर्मोर टू कुटी घट का ऑटो का फ्यर लिया 10 रुपए पर पर्सेन आटो आपको खुटी घट पे एकदम फेरी घट के सामने उतर देगा अभी मैं लॉंच घट के तरह भी जा रहा हूँ यह राइस साइड पे टिकिट काउंटर है लॉंच आपको उस पर लेके जाएगा लॉंच का फेयर है छे रुपए पर पर्सेन लॉंच से इस पर से ही आपको बेलून मॉन दिख जाएगा लॉंच से उतरने के बाद आपको दस मिनित चलना होगा फिर आप बेलून मॉन में मंदीर तक पहुज़ाएगा जाएगे बेलून मॉन में एंट्री करने के लिए कोई एंट्री फी नहीं है हम लोग दो पहर के बाद निकले है अगर आप लोग चाहे तो यहाँ पर सुबाग 11 बजे के अंदर आ सकते हैं उस टाइम में आएंगे तो आपको यहाँ का प्रशाद भी मिलेगा आते ही आपक कुपन का कोई फिक्स प्राइज नहीं है आपके हिसाब से आपको जो इच्छा है उस हिसाब से आप दे सकते हैं फिर दो पहर को 12 बजे के बाद आपको प्रशाद खिलाया जाएगा अभी गर्मी का सीजन है लेकिन यहाँ का वेदर काफी फ्लीजन है उतना ज्यादा गर्म नहीं लग रहा है यहां का इन्वर्मेंट काफी कमाल का है यह लेफ साइड में ओफिस घर है अगर आप दो पहर का प्रशाद देना चाहे तो फिर आपको यहां पर आके ही बुकिंग करना होगा और यह सामने में मंदिर है और इस रस्ते से सीधा जाके घाट है यहां पर आ पीछे यह एक दूसरा मंदिर है और उसके पीछे एक और मंदिर है प्रुब ढमाद प्रशाद प्रशाम प्रशाद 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 बुकिंग करना है यहां पे एक म्यूजियम है म्यूजियम का एंटीफी है 5 रुपाई करके पार परसें म्यूजियम के अंदर सामी विवेकननद जी के और रामकिष्ण देव जी के और सारोदा माता जी के जो भी एंटिक चीजे है वो रखा हुआ है जो उनक्या यूस का चीज है सुरस जलने के बाद मंदिर का जो विव है वो चेंज हो जाता है और यह आभी आप मेरे सामने देख रहा है नजरा काफी कमाल का है शाम के टाइम में आर्थी होता है बहर एक स्क्रीन लगा हुआ है वासे आप आर्थी देख सकते हैं अगर आप चाहे तो अंधर जाशी भी आर्थी देख सकते हैं स्क्री देख सकते हैं इहां पे और बहुत सारा जगा है हर जगह पर केमेरा एलाओ नहीं है इसलिए मैं आप लोगों को दिखा नहीं पा रहा हूँ आप जब यहाँ पे आएंगे तो आप वो सारा जगा एक्स्ट्रोर कर पाएंगे अगर आप लोग चाहे तो फिर यहाँ पे मेट्रो पकड़ के भी आ सकता है उसके लिए आपको दक्षिनेश पर उतरना पड़ेगा फिर दक्षिनाश्वर से लांच पकड़ के आपको बेलूर मॉन आना पाड़ेगा खुटी घाट के ओटो स्टैंड के अपोजीट पे यह मंदीर है यह छोटा सा मंदीर बहुती सुन्दर है दिखने में अगर आप मेरे वाले रूट से आएंगे तो आपको यह मंदीर बोनास में दिखने को मिलेगा फिर आप लोगों से मुलाकाद होगा किसी दूसरी जगे पे तब तक के लिए गुडबाई